नमस्कार, स्वागत है आपका INN24 NEWS पर। और Chhattisgarh कृषि प्रधान हमारा जो राज्य है, जिस पर हम विशेष कार्यक्रम अपने किसान भाइयों के लिए हमेशा लाते रहते हैं। आज किसानी का वक्त धीरे धीरे बीतते बीतते दो महीने का हो चुका है। अब किसान भाइयों के सामने अपनी फसल को बढ़ाने का, अपनी फसल को अलग अलग तकलीफ़ों से बचाने का एक सजग माध्यम बन चुका है INN24, जिसकी जानकारियाँ हम हमेशा देते रहते हैं। आज हमारे बीच उपस्थित हैं Shri nature green agrotech private limited के मैनेजिंग डायरेक्टर श्री नीरज पाण्डेय जी, और आज हम उनसे जानेंगे कि कृषि को उन्नत तरीके से कैसे किया जाए, कृषि को हम कैसे अपने पैदावार को ज़्यादा से ज़्यादा ले सकते हैं और उनकी रक्षा कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए और पूरी की पूरी साइंटिफिक तरीके से खेती करने के तरीकों की बातचीत के लिए आज हम उनका स्वागत करते हैं। स्वागत है सर आपका।
धन्यवाद ओम प्रकाश जी।
सर, आज हम आपसे जानना चाहेंगे कि अब धान की रोपाई हो चुकी है, काफ़ी समय हो चुका है, अब कंसे आ रहे हैं उनमें, ठीक है, तो अब कंसों को कंसों को कैसे बढ़ाया जाए, साथ ही साथ बीमारी का कुछ प्रकोप अब मेरे ख्याल से बढ़ते जा रहा है, तो इस पर हमें श्री नेचर ग्रीन के प्रोडक्ट के बारे में और उनसे कैसे बचाव किया जाए और कैसे इनका उपयोग किया जाए, इसके बारे में प्लीज़ हमें आप जानकारी दें।
धन्यवाद ओम प्रकाश जी। सबसे पहले तो आपका INN24 का मैं स्वागत करना चाहूँगा और धन्यवाद देना चाहूँगा कि आप लोग इतने सजग हैं कि आपने Chhattisgarh के किसानों को और अपने देश के किसानों के लिए एक ऐसा प्रोग्राम लाते रहते हैं समय समय पे, उनको एक बेस्ट जानकारी मिलती रहे। इसके लिए मैं आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं और अभिनंदन भी करता हूं। जैसे कि अभी आप बात कर रहे थे कि हमारा अभी किसान दो महीने की लगभग फसल कर चुका है, कंसे बढ़ाने का काम चल रहा है, फसल दो महीने की हो रही है, ग्रोथ करने का समय आ रहा है, वेजिटेटिव ग्रोथ चल रही है फसल के भी, और वेजिटेटिव ग्रोथ के साथ साथ फसलों के दुश्मनों का भी अटैक आना शुरू हो रहा है। और फसलों की दुश्मनों की बात करेंगे अगर आपको बताएंगे तो ओमप्रकाश जी, फसल के दुश्मन कई प्रकार के होते हैं। फसल में बीमारियां भी अटैक करती हैं, बीमारियों के साथ साथ इंसेक्ट पेस्ट का भी अटैक आता है। तो किसानों को ये जानना चाहिए कि किस समय पे कौन सी बीमारियों का अटैक आता है, कौन-कौन से इंसेक्ट पेस्ट अटैक करते हैं। अगर किसान ये बात समय से रहते समझ ले और जान ले तो मुझे लगता है कि किसान अपना फसल में उत्पादन और फसल की रंग रूप की क्वालिटी, उत्पादन की क्वालिटी एकदम ही अलग ला सकता है। इसके लिए क्या समय से रहते किसानों को अपडेट रहना चाहिए। आपके माध्यम से किसान बहुत, हमारे किसान भाइयों को जानकारी मिलती है कि बीमारियों से पहले किसानों को ये वीडियो के माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से किसान समझते हैं कि अभी हमारा फसल दो महीने का, ढाई महीने का हो रहा है, अभी बीमारियाँ शुरू हो रही हैं। मेजर बीमारियों की बात करें, अगर पहले हम बात कर लेते हैं किसान भाइयों से कि बीमारियाँ कौन-कौन सी आती हैं धान की फसल में। धान की फसल में मेजर बीमारियाँ सबसे ज़्यादा अटैक आता है शीत ब्लाइट बीमारी का। शीत ब्लाइट को यहाँ Chhattisgarh भाषा में बोल सकते हैं, चरपा बोलते हैं, झुलसा भी बोलते हैं और कई कई अपनी अपनी भाषा में किसान भाई बोलते हैं। लेकिन मेजर अगर बात करा जाए तो साइंटिफिक नेम शीत ब्लाइट है उसका। शीत ब्लाइट जो बीमारी है वो इनिशियल स्टेज में दिखती है, जब फसल 45-50 दिन का होने लग जाता है तो धान के पौधे में आप देखेंगे जहाँ से पौधा पानी से बाहर निकलता है वहाँ पर चरपे के मतलब ब्राउन कलर के चकत्ते धब्बे भूरे भूरे से दिखाई पड़ने लग जाते हैं और बीमारी वहाँ से स्टार्ट होती है जहाँ से स्टेम निकलता है, तना निकलता है। धीरे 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 बीमारी बढ़ती हुई पूरा पत्ते पर और स्टेम पर और धीरे धीरे फिर बालियों तक भी पहुँच जाती है और ये इतना विकराल रूप ले लेती है कि फसल जो है ना साठ से सत्तर परसेंट तक ख़त्म हो जाता है अगर किसान उस चीज़ को समय से रहते अगर उसको कंट्रोल ना करे, भाप ना पाए।
भाप ना पाए।
अगर किसान अगर नहीं भाप पाया तो फसल बहुत ज़्यादा डैमेज होती है। तो शीत ब्लाइट सबसे बीमा मेजर बीमारी है यहाँ पर अपने Chhattisgarh में भी और पूरे मैं बात करता हूँ, पूरे अपने देश की बात करता हूँ, जहाँ भी पैडी का ग्रोइंग होता है, जहाँ भी पैडी की फार्मिंग होती है, तो वहाँ ये मेजर बीमारी आती है। उसके बाद शीत ब्लाइट एक पहली बीमारी और दूसरी बीमारी ब्लास्ट भी आता है। ओम प्रकाश जी, मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी शीत ब्लाइट की हमने बात करी, ये एक मेजर बीमारी है। दूसरी बीमारी पैडी में ब्लास्ट आता है। ब्लास्ट भी बहुत सीवियर बीमारी है। ब्लास्ट से भी देखा गया है कि फसल 50% 60% तक अफेक्टेड हो जाती है। और फसल अगर मैं वही बताया आपको कि अगर जैसे किसान समय पे नहीं समझ पा रहा है उस बात को और नई फील्ड में ऑब्जर्व कर पा रहा है कि हमारी बीमारी खेतों में बीमारियां आ रही हैं, समय रहते अगर उसको कंट्रोल करता है, बाज़ार में बहुत अच्छी अच्छी दवाइयाँ आती हैं, दवाइयों का प्रयोग करते हैं तो बीमारी से बचा सकते हैं। अगर थोड़ा सा भी अगर दो चार पाँच दिन भी अगर हम लेट होते हैं, किसान भाई अगर उसको समय से नहीं देखते हैं तो कहीं ना कहीं से बीमारी विकराल रूप ले लेती है। तो शीत ब्लाइट और ब्लास्ट, ब्लास्ट कई प्रकार का होता है। पत्ते पे आता है तो उसको लीफ ब्लास्ट बोलते हैं और फिर पत्ते से धीरे धीरे बढ़ता हुआ स्टेम पे आता है तो स्टेम ब्लास्ट भी बोलते हैं उसको। स्टेम से बढ़ के धीरे धीरे बालियों पर पहुंचता है तो उसको ईयर ब्लास्ट भी बोलते हैं। होता क्या है कि जब स्टेम होता है, तना जो होता है, तना से जब बाली निकलती है तो वहाँ पर पेनिकल बोलते हैं उसको, पेनिकल माइट, क्या नाम, पेनिकल ब्लास्ट, पेनिकल पे भी आता है जब बाली निकलती है। तो ये ब्लास्ट तरह तरीके के होते हैं, लेकिन जिसका जो पैथोजन है वो एक ही है, लेकिन ये हर स्टेज पे अलग अलग तरीके से आता है और फसल को जो है ना बिल्कुल बर्बाद कर देता है।
इसका उपचार कैसे होगा? क्या दवाइयाँ हैं श्री नेचर ग्रीन के पास?
तो ओमप्रकाश जी, मैं आपको बताना चाहूँगा आपके चैनल के माध्यम से अपने किसान भाइयों को शीत ब्लाइट के लिए, ब्लास्ट के लिए और, और भी छोटी छोटी बीमारियाँ आती हैं, जैसे एक बीएलबी भी आता है, बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट, ये भी देखने को मिलता है। इसका सिम्टम्स क्या होता है कि पत्ती जो है ना आप देखेंगे ऊपर से नोक से सूखती हुई आती है।
नोक से सूखती हुई पत्ती चलती है और वी के आकार में नीचे तक पत्ते चढ़ता चला जाता है और बीमारी बढ़ती जाती है। ये बी एल वी होता है। बी एल वी मतलब बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट। तो इसके लिए भी दवाइयाँ आती हैं, एंटीबायोटिक दवाइयाँ आती हैं। हम फंगल दवाइयों के साथ, जो फंजीसाइड होते हैं उनके साथ में दवाई का प्रयोग करके हम ये बीमारियों को कंट्रोल कर सकते हैं। मेजर ये बीमारियाँ रहती हैं जो किसानों को परेशान करती हैं फसल के लिए। तो इनको समय से रहते अगर आप गौर करेंगे, अगर आप नेचर ग्रीन की बात करते हैं तो नेचर ग्रीन एग्रोटेक के पास में बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी की दवाइयाँ हैं, मल्टीनेशनल क्वालिटी की दवाइयाँ और बेहतरीन कॉम्बिनेशन की दवाइयाँ जो कि मार्केट में आज छाई हुई हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि Chhattisgarh के मार्केट में या और अदर स्टेट हैं वहाँ भी हमारी दवाइयाँ चल रही हैं। किसान भाई उसको सबसे ज़्यादा वरीयता दे रहे हैं, उसको बहुत ही प्यार कर रहे हैं जो दवाइयाँ ले जा रहे हैं। उन दवाइयों की बात करते हैं, अगर शीत ब्लाइट की बीमारी आती है तो शीत ब्लाइट के लिए हमारे पास में, हम आपको बताना चाहेंगे, हमारे पास में एजॉक्सीस्ट्रोबिन प्लस टेबुकोनाजोल दवाई है जो मैं आपको इस फोल्डर के माध्यम से दिखाना चाहूँगा। ये अजोटू के नाम से दवाई आती है।
जी
ये अजोटू नाम की दवाई जो है शीत ब्लाइट और ब्लास्ट दोनों के लिए बेहतरीन काम करती है और ये मल्टीनेशनल TECHNOLODY के साथ में, मल्टीनेशनल क्वालिटी के साथ में बात कर रहा हूँ, ये बेहतरीन दवाई है जो किसान भाई इस दवाई का प्रयोग कर रहे हैं।
जी जी।
Chhattisgarh में बहुत ही इसका लाभ मिल रहा है लोगों को और हमारे किसान भाई इस अजोटी दवाई को शीत ब्लाइट और ब्लास्ट के लिए रिकमेंड कर रहे हैं और डाल रहे हैं वहाँ, और उनको पूरा सौ नहीं एक सौ दस परसेंट रिजल्ट मिल रहा है। ये दवाई आप Chhattisgarh में कहीं से भी ले सकते हैं, जितने भी डिस्ट्रिक्ट सब जगह अवेलेबल है। ये Chhattisgarh की छोड़ो, आप Jharkhand में, उड़ीसा में, Madhya Pradesh में, Maharashtra में, कहीं भी आप इस दवाई को देखेंगे हर जगह ये दवाई अवेलेबल मिलेगी। तो अजोटू की बात हुई ये बीमारी के लिए, और एक ऐसा ही एक दवाई का कॉम्बिनेशन हम और लेके आए हुए हैं अजोडी के नाम से। सीवियर अटैक जब बीमारी का आता है तो हम इस अजोडी दवाई का भी प्रयोग कर सकते हैं। एजॉक्सीस्ट्रोबिन प्लस टेबुकोनाजोल, डाइफेनोकोनाजोल इसका कॉम्बिनेशन है, एजॉक्सी प्लस डाइफेनोकोनाजोल। ये दवाई किसान भाई हमारे Chhattisgarh में खूब प्रयोग कर रहे हैं और बेहतरीन रिस्पॉन्स उनको मिल रहा है किसानों को। तो बीमारियों के लिए मैं बताना चाहूँगा आपको, ये दोनों दवाई अजोटू और अजोडी दोनों दवाई बेहतरीन क्वालिटी की दवाइयाँ हैं। ये दवाई जो है ना हम किसान भाइयों को रिकमेंड करते हैं। किसान भाई बिना किसी सोच विचार के ये दोनों दवाइयाँ अपनी बीमारियों के बचाने के लिए काम करें और उनको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलना ही मिलना है। तो मैं ये किसान भाइयों को बताना चाहूँगा कि नेचर ग्रीन के पास में अजोटी और अजोडू नाम की दो दवाइयाँ हैं जो शीत ब्लाइट, ब्लास्ट, ब्राउन स्पॉट, जितने भी प्रकार की फंगल बीमारियाँ धान में आती हैं, आप इस दवाइयों को प्रयोग करें और अपनी बीमारियों को काफ़ी हद तक कंट्रोल करेंगे। समय रहते अगर प्रयोग करेंगे तो काफ़ी हद तक बीमारियों का अटैक भी नहीं आएगा। तो मैं अपने किसान भाइयों को यही बताना चाहूँगा कि श्री नेचर ग्रीन परिवार के पास में, कंपनी के पास में बहुत ही मल्टीनेशनल क्वालिटी की दवाइयाँ हैं, आप लोग प्रयोग करें और उसको ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक पहुँचाने की कृपा करें। आपके माध्यम से हमारी दवाइयाँ किसानों तक ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचें।
नीरज जी, अब बात करें बीमारियों की तो आपने बहुत ही अच्छी जानकारी दी और दवाइयों का भी नाम बताया हमें। अब दूसरी चिंता ये होती है किसानों की कि इंसेक्ट्स, कीड़े महुए, इस सब के बहुत सारी अलग अलग चीज़ें होती हैं जो किसान के फसल को पूरा का पूरा बर्बाद कर देती हैं। इनके बारे में आप कुछ हमें जानकारी दें हमारे किसान भाइयों के लिए, और इनसे रिलेटेड हमारे पास, आपके पास क्या प्रोडक्ट हैं उनकी प्लीज़ हमें जानकारी देंगे।
जी ओम प्रकाश जी, अभी हमने चर्चा करी बीमारियों के बारे में। अभी मैं आपने जैसा कि सवाल, अच्छा सवाल पूछा कि बीमारियां तो हो गई, अब बीमारियों के साथ साथ इंसेक्ट पेस्ट का भी बहुत अटैक आता है। धान की फसल में मेजर जो है ना तना छेदक और पत्ता लपेटक जैसी कैटरपिलर होते हैं, सुंडी होते हैं, जो धान की फसल को काफ़ी हद तक डैमेज करते हैं। तना छेदक, पत्ता लपेटक, ये दो जो है ना इसको स्टेम बोरर और लीफ होल्डर के नाम से जानते हैं हम लोग। और उसके साथ साथ ये पहला इंसेक्ट हुआ तना छेदक, पत्ता लपेटक, दूसरा हुआ माहू, माहू को जिसको हम बोलते हैं ब्राउन प्लांट हॉपर। ये Chhattisgarh की मेजर समस्या है, ना कि Chhattisgarh की, पूरे ऑल ओवर भारत की बात करते हैं। पूरे देश में जहाँ भी धान पैदा किया जाता है वहाँ माहू का अटैक आता ही है। और माहू इतना सीरियस इंसेक्ट है कि फसल को, मैं बताऊँ आपको, 80 परसेंट, सत्तर परसेंट, अस्सी नब्बे परसेंट तक फसल डैमेज कर देता है। अगर किसान समय रहते इसका प्रयोग, दवाइयों का प्रयोग नहीं करता है तो अगर थोड़ा सा भी लेट हुआ तो फसल पूरी की पूरी समाप्त कर देता है माहू। और तीसरा मैं बता रहा हूँ, आजकल मैं देख रहा हूँ पिछले तीन चार साल से आज एक सीवियर अटैक माइट का होता जा रहा है। रेड माइट, येलो माइट, ये जो है ना पैडी में, धान की फसल में काफ़ी हद तक अटैक कर रही है। पिछले तीन साल से मैं Chhattisgarh का ऑब्जर्व कर रहा हूँ कि दिन पे दिन माइट का अटैक बहुत आ रहा है फसल में।
ये कैसे होता है?
ये मैं आपको बताना चाहूँगा माइट क्या है कि माइट बहुत ही माइन्यूट, बहुत ही छोटा जो है ना एक इंसेक्ट होता है येलो कलर का और रेड कलर का भी होता है, सब्जियों में भी पाए जाते हैं ये। धान में येलो कलर का माइट होता है, मेजर जो है ना पत्ते में नीची सतह पर रहता है और ये जो है ना पत्ते की सकिंग करता है, जूस उसका सक करता है, मतलब उसका रस चूसने लग जाता है और धीरे धीरे पत्ते को पीला कर देता है। रस चूसता है तो पत्ते में डेफिनेटली उसकी कोशिकाएं जो वेंस होती हैं वो डैमेज होती हैं, डैमेज होती है तो पत्ता जो है ना अपने आप पीला पड़ने लग जाता है। तो ये और धीरे धीरे ये पत्ते को करता है डैमेज करने, उसके साथ साथ ये जो ना बालियाँ होती हैं, धान की जो बालियाँ निकलती हैं उनमें चढ़ जाता है और उनका बालियों का दूध चूसना शुरू कर देता है। और बालियों का पूरा जो मिल्क बनता है उसमें मिल्क फॉर्मेशन होता है, दाना बनता है, दाने का जूस चूस लेता है, रस चूस लेता है तो दाना भी बिल्कुल खाली रह जाते हैं और दाने भरते नहीं हैं, यानी कि बाली भी पूरी बेकार हो जाती है। तो ये माइट का सीवियर अटैक आजकल आ रहा है, ये सबसे लास्ट में आता है। लेकिन पहले जो मैं बात करूंगा आपको कि धान में तना छेदक का अटैक आता है। सबसे पहले आप देखेंगे तना छेदक का अटैक दिखाई पड़ेगा, जो कि मेजर समस्या है। तो तना छेदक के लिए बहुत सारी कंपनियां अलग अलग तरीके की दवाइयाँ देती हैं, लेकिन आपको नेचर ग्रीन के बारे में अगर बात करना चाहूँगा तो नेचर ग्रीन अपने पास कई प्रकार के ब्रांड लेके आई हुई है जो किसान भाई बेहतरीन तरीके से प्रयोग कर रहे हैं और उनको बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। हमारी आज की डेट में तना छेदक कंट्रोल करने के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा, नेचर स्टार के नाम से दवाई आती है। नेचर स्टार जो कि मैं आपको ये बोतल दिखाना चाहूँगा, ये नेचर स्टार है। ये दवाई आज की डेट में पूरे Chhattisgarh में ब्रांड बनी हुई है। ये दवाई किसान भाई लेके जाते हैं और फिर अगर दोबारा उनको ज़रूरत होती है तो यही बोतल लेके किसानों के पास, दुकानदारों के पास जाते हैं, बोले ये हमको नेचर ग्रीन की ये नेचर स्टार चाहिए। इतना बेहतरीन रिस्पॉन्स देती है, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है। किसानों के बीच में नेचर स्टार ब्रांड बना हुआ है हमारा। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, हम किसानों किसान भाइयों को अपील करूँगा कि तना छेदक अटैक जहाँ भी दिखाई पड़े वहाँ आप नेचर स्टार दवाई का जरूर प्रयोग करें, बहुत बेहतरीन रिस्पॉन्स देता है। नेचर स्टार के साथ साथ हमारे पास एक इसका और भी प्रोडक्ट हमारे पास में है जो कि उठाने के बाद चक, उसके साथ साथ एक हम एक नया उत्पाद और भी देते हैं जो कि पिछले तीन साल से हमारे किसान भाई इसको प्रयोग कर रहे हैं। ये चक्र नाम की दवाई है। आप देख रहे होंगे ये चक्र जो है ना आजकल किसानों के लिए जो है ना बहुत ही बेहतरीन रिस्पॉन्स दे रहा है। लंबे अवधि तक का रिजल्ट इसमें आता है। एक बार किसान डाल देता तो लंबे बीस बस बीस पच्चीस दिन तक इसका रिजल्ट बड़े आराम से जाता है, किसान फुर्सत होकर बैठ सकता है। चक्र नाम की दवाई भी हम तना छेदक के लिए, लीफ पाउडर के लिए रिकमेंड करते हैं और किसान भाई इसको पिछले तीन साल से Chhattisgarh में प्रयोग कर रहे हैं और बहुत ही बेहतरीन रिस्पॉन्स ले रहे हैं और उनको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिल रहे हैं। ये दवाई अगर आप पहले भी डाल देते हैं तो तना छेदक काफ़ी हद तक कंट्रोल रहता है, अटैक नहीं मारता है। और अगर आ गया है तो आप इसको ज़रूर सौ प्रतिशत प्रयोग करें, रिजल्ट एक सौ दस परसेंट किसान को मिलना ही मिलना है, किसान सौ प्रतिशत हैप्पी होकर जाएगा। तो तना छेदक के लिए मैंने बात करी आपको चक्र और नेचर स्टार, ये दोनों दवाइयाँ जो है ना तना छेदक के लिए और लीफ होल्डर के लिए नेचर ग्रीन परिवार के पास में है। नेचर ग्रीन कंपनी ये दवा, दवाइयाँ किसानों तक पहुँचा रही है। इसके साथ बात करते हैं तना छेदक की तो बात हो गई। तना छेदक के बाद अब अटैक आता है, मेजर बात करूँ माहू का। माहू बहुत ही सीवियर इंसेक्ट है, बहुत ही खतरनाक तरीके से काम करता है खेत में। पूरे पूरे खेत जो है ना आप दूर से पहचान लेंगे कि इस खेत में माहू का अटैक हो गया है। होता क्या है कि पूरा खेत को जो है ना पैरा बना देता है। आप खेत की मेड़ पे खड़े हो जाएंगे और आप देख लेंगे खेत में वो सर्किल दिख रहा है, वो सर्किल जो है ना माहू का अटैक है वहाँ पे। तो माहू के अटैक के लिए नेचर ग्रीन परिवार, Shri nature green agrotech company एक नया TECHNOLODY ज़बरदस्त ब्रांड है जो ना हम श्री ट्रेस के नाम से किसानों को माहू के लिए हम रिकमेंड करते हैं। इस श्री ट्रेस नाम की दवाई जो है ना ये किसान भाई इसको प्रयोग करें माहू के कंट्रोल करने के लिए। समय से रहते अगर प्रयोग करते हैं तो बहुत ही बेहतरीन रिस्पॉन्स आता है। अगर खेत में माहू आपको दिखाई पड़ रहा है तो भी बहुत बढ़िया काम करेगा। इस दवाई को डालोगे धीरे धीरे एक दो दिन में खेत आपका साफ हो जाएगा। श्री टच नाम की जो दवाई है हम किसानों को रिकमेंड करते हैं कि ये दवाई ज़रूर प्रयोग करें और ज़्यादा से ज़्यादा माहू के कंट्रोल में इसका फ़ायदा उठाएं। इसके साथ साथ हमारे पास और भी ब्रांड हैं कई सारे। मैं ये हमारा फोकस प्रोडक्ट है श्री श्री ट्रेस। उसके साथ साथ एक दूसरा हमारा ब्रांड Chhattisgarh में ब्रांड बना हुआ है जो है ब्रह्मास्त्र।
ये ब्रह्मास्त्र नाम की ऐसी दवाई है कि जब कोई दवाइयाँ काम ना करती हो तब किसान भाई ब्रह्मास्त्र को प्रयोग करे और इसके रिजल्ट देखे। ये इस प्रकार की कॉन्टैक्ट दवाई है कि खेत में जाते ही पूरा खेत साफ कर देती है। मैं आप किसान भाइयों, पिछले तीन साल से किसान भाई इसको प्रयोग कर रहे हैं और देख रहे हैं मार्केट में ये डिब्बी ले लेके किसान भाई डीलर के पास, दुकानदारों के पास में जाते हैं, बोले हमको ये ये कलर का डिब्बा, ये नेचर ग्रीन का ब्रह्मास्त्र दवाई चाहिए माहू कंट्रोल के लिए। उन्होंने जब किसान हताश हो जाता है माहू की दवाई डालते डालते और उसको रिजल्ट नहीं मिलता है, फिर मैं ये बताता हूँ, फिर मैं बताता हूँ किसानों को कि आप ये दवाई नेचर ग्रीन की एक बार प्रयोग करके ज़रूर देखें। ये ब्रह्मास्त्र नाम की दवाई, नाम इसका ब्रह्मास्त्र है तो काम भी इसका ब्रह्मास्त्र ही है। मार्केट में इतनी सारी दवाइयाँ आती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं से आज ब्रह्मास्त्र जो है ना मार्केट में एक अलग स्थान बनाया है और डीलर इसको पहली प्रायोरिटी पे ब्रह्मास्त्र को किसानों को देते हैं। और किसान भी जो एक बार इस दवाई का प्रयोग कर लेता है उसका फैन हो जाता है, मुरीद हो जाता है, वो फिर दूसरी दवाई के लिए नाम नहीं लेता है, ब्रह्मास्त्र को ही प्रयोग करता है। पिछले तीन साल से Chhattisgarh में ये ब्रह्मास्त्र नाम की दवाई हमारी ब्रांड बनी हुई है। मैं किसान भाइयों को बोलना चाहूँगा कि अपने खेत में अगर ब्रह्मास्त्र दवाई का प्रयोग करते हैं तो आप अपने खेत में माहू तुरंत ही साफ कर देंगे खेत से और लंबी अवधि तक माहू दोबारा खेत में अटैक नहीं आता है, इस बात का मैं दावा करता हूँ। और ऐसा दावा करने की तो बात क्या, ऑलरेडी किसान यूज कर रहे हैं तीन साल से। तीन साल से मार्केट में ब्रह्मास्त्र नाम की दवाई किसान अच्छे तरीके से प्रयोग कर रहे हैं और बेहतरीन रिस्पॉन्स पा रहे हैं। तो हमारे पास में ब्रह्मास्त्र जैसी चीज़ जो मार्केट में छाई हुई है, है किसान भाई इस ब्रह्मास्त्र दवाई का प्रयोग करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाएं। नेचर ग्रीन का ये सबसे बेहतरीन ब्रांड है। अगर बात करूं कहीं ना कहीं से, अगर Chhattisgarh में ब्रांडिंग की बात करते हैं तो ब्रह्मास्त्र दवाई ने नेचर ग्रीन कंपनी की बहुत बड़ी ब्रांडिंग की है। लोग ब्रह्मास्त्र को, नेचर ग्रीन को ब्रह्मास्त्र के नाम से जान रहे हैं कि ब्रह्मास्त्र किसका है, नेचर ग्रीन का है। तो इसलिए ब्रह्मास्त्र हमारा फर्स्ट प्रायोरिटी वाला ब्रांड है। और मैं किसानों को भी और अपने डीलर बंधुओं को, रिटेलर बंधुओं को भी आग्रह करना चाहूँगा कि ज़रूर जो किसान परेशान है, जिसके खेत में कंट्रोल नहीं हो रहा है, माहू परेशानी से दुखी है, तो वो जो है ना इस दवाई का प्रयोग ज़रूर करे और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाए। तो ये माहू के लिए हमारे पास दवाई थी। अब बात करते हैं तीसरी माइट। माइट के लिए हमारे पास में माइट आउट के नाम से हम दवाई देते हैं। माइट आउट इतनी बेहतरीन दवाई है कि किसी भी प्रकार का माइट खेत में, धान की फसल में या किसी प्रकार का माइट है, चाहे वो येलो माइट हो, चाहे रेड माइट हो, चाहे पिंक माइट हो, किसी भी प्रकार की माइट हो, आप माइट आउट नाम की दवाई का प्रयोग करिए और बेहतरीन रिस्पॉन्स पाओगे। हम पिछले तीन साल से ये दवाई Chhattisgarh के मार्केट में दे रहे हैं। हमारे 200 से प्लस डीलर हमारे काम करते हैं Chhattisgarh में। हम पूरे ऑल ओवर Chhattisgarh में काम कर रही है कंपनी और हर डिस्ट्रिक्ट में हमारे बीस तीस डीलर हैं काम कर रहे हैं, तो हर मार्केट में हमारे डीलर हैं। आप किसान भाइयों से अनुरोध करूंगा कि आप नेचर ग्रीन की माइट आउट दवाई का माइट कंट्रोल करने के लिए दवाई प्रयोग करें। उसके साथ साथ माइट आउट के साथ साथ एक हमारे पास ब्रांड और भी है, वो इथिसा के नाम से आता है।
तो दो ब्रांड हमारे पास में, इथसा और माइट आउट, ये दोनों माइट कंट्रोल करने के लिए दवाइयाँ हैं। आप इनका प्रयोग करें और बेहतरीन रिस्पॉन्स पाएँ। और ऑलरेडी ये ब्रांड मार्केट में ब्रांड बना हुआ है माइट आउट हमारा, किसान भाई प्रयोग कर रहे हैं, डीलर बड़े खुशी दिल से बेच रहे हैं और डीलरों को पूरा उसका रिस्पॉन्स मिल रहा है दवाई का। तो मैं आग्रह करूंगा आपके परिवार के माध्यम से, INN24 माध्यम से, कि आप फार्मर लेवल तक जो इनिशिएटिव आप कर रहे हैं, ये बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। आप इसको ज़रूर समय समय पे हमारे देश के किसानों को, हमारे उत्तर, हमारे Chhattisgarh के किसानों को समय समय पे आप अवगत कराते रहते हैं। इसलिए इसके लिए श्री नेचर ग्रीन एग्रोटेक परिवार आपका तहे दिल से स्वागत करता है और अभिनंदन करता है। और आपसे आगे भी ऐसा आशा करता हूँ कि आप ऐसे प्रोग्राम समय समय पे किसानों को ज़रूर जागृत करने के लिए आप चलाते रहें, किसानों को कुछ ना कुछ जानकारी मिलती रहे। और इसी आशा के साथ मैं आपको धन्यवाद बोलना चाहूँगा ओम प्रकाश जी। और नेचर ग्रीन परिवार आपका तहे दिल से स्वागत करता है, धन्यवाद करता है कि आप समय समय पे नेचर ग्रीन को और नेचर ग्रीन की प्रोडक्ट्स को आप मार्केट में ज़रूर अपडेट कराएं किसानों के बीच में। धन्यवाद।
ब्रह्मास्त्र, जी हाँ, यही एक दवा है Shri nature green agrotech private limited की, जो कि माहों से आपको तुरंत निजात दिला सकती है। नाम ब्रह्मास्त्र है तो काम भी ब्रह्मास्त्र है उसका। श्री नेचर एग्रोटेक परिवार पिछले पाँच सालों से लगातार किसान भाइयों की मदद के लिए और किसान भाइयों की सेवा भाव के साथ में एक कंपनी है, स्वअर्जित कंपनी है, Chhattisgarh की अपनी कंपनी है जो कि यहाँ पे काम कर रही है। और हर मर्ज़ की दवा आज Shri green agrotech private limited बन चुकी है। किसान भाइयों के बीच उनका नाम और नीरज पांडे जी का चेहरा दोनों के दोनों एक ब्रांड बन चुके हैं। तो INN24 परिवार हमेशा कोशिश करता है कि किसान भाइयों के लिए हम नए प्रोग्राम्स और नई जानकारियों के साथ हमेशा आते रहें। आज हमारे बीच नीरज पांडे जी थे, मैनेजिंग डायरेक्टर, और उन्होंने बहुत सारी जानकारियां हमको साझा की। आशा करते हैं किसान भाई इसका उपयोग करेंगे और अपने फसल को और अपनी मेहनत को बिल्कुल परिणाम तक लेके जाएंगे। धन्यवाद।
हमारे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें।